Indian vlog and recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपके साथ बहुत ही चटपटी और खट्टी recipe लेके आई हूँ और इसे हम लोग अपनी देसी भाषा में बोलते हैं Ukhada pith और ये चावल के आटे से और मट्ठे से मैंने तैयार किया है तो ये बहुत ही खट्टा चटपटा लगता है। अगर मुंह में टेस्ट ना होना तो बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। दिखने में उतना अच्छा नहीं दिख रहा होगा, लेकिन खाने में बहुत ही अच्छा लगता है ये Ukhada pith. तो फ्रेंड्स, recipe देखने से पहले मैं ये कहूँगी कि आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे और आप देख सकेंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। अब चलिए देख लेते हैं कैसे बनता है ये Ukhada pith. तो इसके लिए देखिए मैंने छाछ ले लिया है और ये छाछ मेरा होममेड छाछ है और खट्टा छाछ है। तो डेढ़ ग्लास जितना मैंने छाछ लिया है। और ये देखिए अजवाइन और जीरा है आधा आधा चम्मच, ये डाल दिया। तो अजवाइन जीरा के बाद हम एक चम्मच तिल ले लेंगे और तिल ज़रूर डालिएगा और अजवाइन जीरा भी डालिएगा। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम चालू कर दिया था। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च डाली है, आप चाहे तो हरी मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन हमारा ट्रेडिशनल तरीका लाल मिर्च डालने वाला ही है और इसमें ही हमें बहुत अच्छा लगता है ये Ukhada pith. और इसे थोड़ा मैंने हिला दिया है और कड़ी लीव्स डाल देंगे, इससे अच्छा टेस्ट आ जाएगा इसमें। और ये Ukhada pith एक्चुअल में हम पहले पापड़ के लिए तैयार करते थे, लेकिन खाते भी थे, हमें बहुत अच्छा लगता था ये और अभी भी लगता है। अब देखिए ये मैंने ते-, वो डाल दिया तेज पत्ता नहीं सॉरी करी पत्ता और मिक्स कर दिया। और ये देखिए चावल का दरदरा, थोड़ा हल्का दरदरा आटा है, एक गिलास लिया है, डेढ़ गिलास मट्ठा और एक गिलास चावल का आटा। ये मेज़रमेंट आप याद रखिएगा। और इसे चलाते रहना है मट्ठे को और इसमें उबाल आने देंगे। अब लास्ट में हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक आप जैसा खाते हो वैसे ही ऐड कीजिए, कम या ज़्यादा। थोड़ा सा हमने हींग ऐड कर दिया है, इसे भी मिक्स कर दिया। अब देखिए हमारे मट्ठे में आ गया है उबाल, मट्ठा, छाछ या ताक। और इसमें हमने एक गिलास डाल दिया चावल का आटा, हल्का सा दरदरा आटा लीजिएगा। अब इसे हमने चावल के आटे को चारों तरफ फैला के इसे पाँच मिनट के लिए ढक के सीम पे हमें पकने देना है। ध्यान रहे सीम पे। अब देखिए पाँच मिनट बाद हम खोल के देखते हैं और इसे हमें अच्छे से ऐसे घोटते हुए मिक्स करना है ताकि गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहे। और खुरदरा आटा होता है ना, तो गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहती, सारी टूट जाती हैं। तो हमें ऐसे मिक्स करते हुए और आँच सीम पे ही रखना है। पूरी प्रोसेस में आँच हमें तेज करना नहीं है, गैस का फ्लेम बिल्कुल तेज नहीं करना है।
तो देखिए, ऐसे घोटते हुए धीरे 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 हमें इसे चलाना है। और मैंने यहाँ नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, आप किसी भी पतीले या कढ़ाई में यूज़ कर सकते हैं इसे, यूज़ मीन्स बना सकते हैं। तो यहाँ हमारी गुठलियाँ अब टूट गई है, अब हम इसे ढककर छोड़ देंगे। हाँ, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। देखिए थोड़ा सा डाला है मैंने ताकि नीचे से जले ना। और इसे नीचे जड़ में ही डालना पानी है आप, कढ़ाई के तले में, और ढक के छोड़ दिया है। तो देखिए अब 10 मिनट बाद मैं इसे खोल के देखती हूँ और फिर से इसे मिक्स करके उलट पलट कर देंगे हम, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यकीन मानिए बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप ट्राई ज़रूर कीजिए इसे। ये देखिए अब हम इसे, आप उपमा खाना भूल जाएंगे, सूजी का इसे खाएंगे एक बार तो। अब यहाँ ढक के रख दिया था मैंने और इसे फिर से पाँच मिनट पकाना है और खोल के देखेंगे हम तो हमारा Ukhada pith तैयार होगा इस तरह से। और आप खाइए और मुझे बताइए मुझे बताइए कि कैसा लगा ये Ukhada pith. और लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.